नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका। देखिए, गिरिराज पत्रिका डिस्कस करेंगे, हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है और इस बार की गिरिराज पत्रिका में जो है हम ECONOMIC SURVEY जो है वो डिस्कस करेंगे। अप्रैल महीने का गिरिराज पत्रिका का ये सेकंड पार्ट है। आपने कहा था कि ECONOMIC SURVEY की अलग से प्लेलिस्ट बना देना, तो ये सारे के सारे अलग से प्लेलिस्ट में जो है पार्ट आपको मिल जाएंगे। तीसरा पार्ट जो है ECONOMIC SURVEY का डिस्कस हो रहा है और गिरिराज पत्रिका में ही इसको हम ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है कि जो भी important exam point of view से होता है और जो भी exam में हेल्प करेगा वो सारा का सारा हम गिरिराज पत्रिका में CURRENT AFFAIRS की फॉर्म में उसको डिस्कस कर लें। तो क्वेश्चन नंबर वन से अभी हम डिस्कस करेंगे। बोलते हैं which of the following district of Himachal Pradesh has highest percentage of forest in the total geographical area of district. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में जो है वो वन का प्रतिशत सबसे अधिक है। क्वेश्चन को ध्यान से देखना, पहले क्या पूछा गया है, हिमाचल का वो डिस्ट्रिक्ट पूछा गया है जिसका परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट जो है वो हाईएस्ट है, उसी के जियोग्राफिकल एरिया का, यानी कि कोई डिस्ट्रिक्ट है, जैसे मान लो डिस्ट्रिक्ट है कोई शिमला डिस्ट्रिक्ट, मान लो शिमला डिस्ट्रिक्ट है, शिमला डिस्ट्रिक्ट का जियोग्राफिकल एरिया जितना है ना उसी के परसेंटेज में वो फॉरेस्ट पूछा गया है, हिमाचल के परसेंटेज में वो नहीं पूछा गया है। ठीक है जी, तो ये पता रखना है आपने कि ये सिर्फ डिस्ट्रिक्ट के ही टर्म में पूछा गया है। तो हाईएस्ट इस हिसाब से हमें देखने को मिलता है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन सी सही आंसर है। अब हम हर एक डिस्ट्रिक्ट का जानेंगे कि किस डिस्ट्रिक्ट का कितना है। किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ये जो फॉरेस्ट परसेंटेज हमें देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है 87.47%, 87.41%, ये आपने ध्यान रखना है। किन्नौर के बाद अगर हम यहाँ पर चंबा डिस्ट्रिक्ट दिया गया है, चंबा में देखने को मिलता है ये 84.68%, ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर लाहौल स्पीति दिया गया है, लाहौल स्पीति में देखने को मिलता है ये 79.13% और कुल्लू दिया गया है ऑप्शन में, तो कुल्लू में कितना देखने को मिलता है 83.41%। तो हाईएस्ट आता है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। लोएस्ट की बात करें कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है लोएस्ट, तो लोएस्ट आता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में कितना आता है, हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में ये 14.76% जो है वो आता है। ठीक है जी, तो ये है district wise forest area, total geographical area of the उसी डिस्ट्रिक्ट का, ये आपने ध्यान रखना है। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और भी कॉन्सेप्ट अभी क्लियर होंगे यहाँ से। बोलते हैं which of the following district of Himachal Pradesh has the highest percentage of forest in total geographical area of state. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में वन का प्रतिशत सबसे अधिक है। तो अब ये पूछा गया है इन टर्म ऑफ हिमाचल के टोटल पूरे जियोग्राफिकल एरिया में। ठीक है जी, तो ऐसा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जो हाईएस्ट फॉरेस्ट एरिया जो है वो कवर करता है पूरे हिमाचल में, अगर हम देखेंगे एरिया को कंपेयर करके इन टर्म ऑफ परसेंटेज, तो वो है Lahaul Spiti district. Option D Lahaul Spiti जो है वो सही आंसर हो जाएगा। लाहौल स्पीति कितना फॉरेस्ट एरिया जो है वो कवर करता है। अब यहाँ पर देखना, जैसे पूरे हिमाचल का 100% एरिया है फॉरेस्ट का, उसमें से 28.9 परसेंट एरिया जो है वो लाहौल स्पीति कवर करता है और दूसरे नंबर पर किन्नौर आ जाता है, किन्नौर 14.7 परसेंट एरिया कवर करता है। तीसरे नंबर पर चंबा जो है वो आ जाता है, चंबा जो है वो 14.6 परसेंट कवर करता है। टॉप के थ्री हो गए। लोएस्ट में सबसे कम करता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट 0.4 परसेंट एरिया कवर करता है ये फॉरेस्ट का। उसके बाद ऊना डिस्ट्रिक्ट करता है, ये 0.6 परसेंट करता है। और उसके बाद बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है वो करता है, ये कितना करता है, ये 0.9 परसेंट जो है वो करता है। तो ये ध्यान रखना है आपने, डिस्ट्रिक्ट ध्यान रखना है, उसका forest area in term of total geographical area of state. ठीक है जी, तो ये पता चल गया आपको कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट किस तरह से कितना एरिया कवर करता है फॉरेस्ट का in term of Himachal, in term of state. ठीक है जी, मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ इन दोनों क्वेश्चंस में आपको कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा था वो आप अच्छे से समझे होंगे। यहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन 100% श्योरिटी है मुझे कि क्वेश्चन किसी ना किसी exam में बनेगा, तो इन दो क्वेश्चंस को लाइटली मत लेना। ठीक है जी, और पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो दो नंबर का क्वेश्चन है, और बाकी किसी exam में जहाँ पर एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है वहाँ पर एक नंबर पक्का होगा यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं agriculture and its allied industries account for around what percentage of total gross state value added. तो बोलते हैं कि कृषि और उससे संबंधित जो उद्योग हैं वो कुल सकल राज्य मूल्य संवर्धन में जीएसवीए जिसको कहते हैं उसका लगभग कितना प्रतिशत जो है वो योगदान करते हैं। अगर हम बात करें कि जो हिमाचल प्रदेश है यहाँ पर जो एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर जो आते हैं वो कुल कितना जीएसबीए जो है वो अकाउंट करते हैं, तो ये करते हैं 13.70%। कितना? 13.70%। ऑप्शन बी सही आंसर है। यहाँ से भी कुछ कॉन्सेप्ट जानने को मिलेंगे, यहाँ से भी इंपॉर्टेंट पॉइंट जानने को मिलेंगे, वो क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये ध्यान रखें। एग्रीकल्चर और उसके एलाइड इंडस्ट्रीज जो है वो अकाउंट करती हैं approximately 13.70 percentage of total gross state value added. Total GSVA है ये ये कवर करते हैं। हमने पहले भी शायद डिस्कस किया हुआ है इस तरह से कि हिमाचल में जो अगर हम बात करते हैं एग्रीकल्चर और उसके एलाइड सेक्टर से, तो more than half of the population जो है ना वो यहीं से जो है वो अपना गुजारा करती है। अप्रॉक्सीमेटली 58.71% लाइवलीहुड वर्कफोर्स जो है वो यहीं से देखने को मिलता है हमें, यहीं से रोजगार जो है वो मिला हुआ है। हमने अलग अलग सेक्टर्स के बारे में अलग अलग क्वेश्चन जो है वो पढ़ रखे हैं। इस क्वेश्चन को नोट करना, ये स्टेटमेंट बनाकर भी क्वेश्चन पूछने वाला पूछ सकता है, तो स्टेटमेंट में क्वेश्चन पूछा गया तब भी गलत नहीं होना चाहिए आपका। हम क्वेश्चन को थोड़ा इजी फॉर्म में डिस्कस करते हैं ताकि वो एक प्रैक्टिस भी हो जाए और exam में याद भी रह जाए चीज़ें। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं how many soil testing labs are there in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में बोलते हैं कितनी सॉइल टेस्टिंग लैब्स जो हैं वो स्थित हैं। अगर हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में सॉइल को टेस्ट करने वाली लैब्स कितनी स्थित हैं, तो हिमाचल प्रदेश में 11 सॉइल टेस्टिंग लैब्स जो हैं वो आती हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है।
यहाँ पर 11 सॉइल टेस्टिंग लैब्स जो हैं वो आती हैं, चलो सही बात है। यहाँ पर कितने जो अगर आपसे पूछा जाए कि ये किसके द्वारा स्थापित की गई है तो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा ये स्थापित की गई है। यहाँ पर लिखा भी गया है इसके बारे में। हिमाचल प्रदेश में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ने 11 सॉइल टेस्टिंग लैब जो है वो स्थापित की है। और हम बात करें कि सॉइल टेस्टिंग की जो सर्विसेज हैं इनको ऐड भी किया गया है Himachal Pradesh government public service act 2011 में। तो ये एक्ट इंपॉर्टेंट है कि कौन से एक्ट में इसको ऐड किया गया है, क्योंकि ये नायब तहसीलदार या तहसील वेलफेयर ऑफिसर के exam में ये क्वेश्चन बन चुका है एक बार। ठीक है, Himachal Pradesh government public service act 2011 में इसको ऐड किया गया है। और इसमें क्या होगा, सॉइल हेल्थ कार्ड जो है वो दिए जाते हैं, जहाँ से किसानों को जो है वो इंटरनेट इंटरनेट के माध्यम से जो है वो सर्विसेज मिल जाती हैं। देखो, सॉइल की हेल्थ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर सॉइल की हेल्थ के बारे में पता है तभी उसी की हेल्थ के अकॉर्डिंग उसमें फर्टिलाइज़र जाएगी, फिर प्रोडक्शन अच्छी होगी, किसानों की इनकम आएगी। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपस में जुड़ती हैं। हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो कौन कौन सी लैब्स हैं और किस किस कहाँ कहाँ पर स्थित हैं। जैसे कि देखो, हिमाचल प्रदेश में दो बायो कंट्रोल लैब भी जो है वो स्थित हैं। पूछा जाएगा कितने बायो कंट्रोल लैब्स जो हैं वो स्थित हैं, तो दो बायो कंट्रोल लैब्स जो हैं वो स्थित हैं। स्टेट पेस्टिसाइड टेस्टिंग लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है, तो स्टेट पेस्टिसाइड टेस्टिंग लैब जो है वो एक ही स्थित है हिमाचल प्रदेश में। देखो, ये जो स्टेट पेस्टिसाइड टेस्टिंग लैब जो है ना ये शिमला में ही स्थित है, तो शिमला में ही इस तरह की सर्विसेज जो है वो फिर दी जाती हैं, ये पता चल गया। और अगर आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ से जो है हिमाचल प्रदेश में कितने सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म जो है वो स्थित हैं, जिसको एस एम एफ भी कहा गया, स्टीड स्टील मल्टीप्लिकेशन फार्म। देखो हिमाचल प्रदेश में जो है वो 20 स्टील मल्टीप्लिकेशन फार्म जो है वो स्थित हैं, वो भी आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि हिमाचल प्रदेश में कितने वेजिटेबल डेवलपमेंट स्टेशन स्थित हैं, तो हिमाचल प्रदेश में तीन वेजिटेबल डेवलपमेंट स्टेशन जो है वो स्थित हैं, ये भी नोट करें। तो ये क्वेश्चंस हमने पहले पढ़ रखे हैं, इसीलिए मैं इनको रिवाइज करवा रहा हूँ। जो ये जो एक हमने सीड का पढ़ा कि सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म कितने हैं, और एक हमने ये पढ़ा कि कितने वेजिटेबल डेवलपमेंट स्टेशन है, ये पहले पढ़ लिए थे क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं Himachal Pradesh crop diversification promotion project aided by which of the following. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में ये एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है Himachal Pradesh crop diversification promotion project. इसको जो है वो किस कौन जो है वो सहायता प्रदान कराता है, तो ये किसकी सहायता से चलाया जा रहा है, ये चलाया जा रहा है जाइका की सहायता से। ऑप्शन सी सही आंसर। अब ये जाइका है क्या, जाइका का पूरा नाम जानिए, इसका पूरा नाम है Japan International Cooperation Agency. Japan International International Cooperation Agency जो है वो इसका नाम है, ये आपने ध्यान रखना है, ये जाइका का पूरा नाम है।
अब हिमाचल प्रदेश में जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है ना, उसको प्रमोट करने के लिए जापान जो है, जापान का ये इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी जो है वो सहायता कर रहा है। इसमें क्या क्या है, कितनी सहायता, कहाँ से, क्या याद रखना है। अब देखो ये जो चलाया गया है ना इस तरह से प्रोजेक्ट जायका की सहायता से, इसको दो फेसेस में चलाया गया। ठीक है जी, जो फेस वन था उसमें क्या था, अगर हम फेस वन की बात करें कि पहला जो फेस था उसमें क्या था, उसमें 321 करोड़ रुपया दिया गया था। 2020 तक जो था वो उससे, इससे क्या करना था, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, सस्टेनेबल जो एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन है उसको इम्प्लीमेंट करना था हिमाचल प्रदेश में, और 2020 तक करना था। अभी इससे हिमाचल प्रदेश के जो है वो छोटे छोटे सभी ज़िलों में नहीं, कुछ एक ज़िलों में ही जो था वो क्या किया गया था, किसानों को फ़ायदा देने की कोशिश की गई। यहाँ से देखो अलग अलग चीज़ें हो गई, फसल कटाई, सिंचाई प्रणाली, ये सब चीज़ें, रख रखाव हो गया, इन इन चीज़ों के ऊपर फोकस किया गया। कौन कौन से ज़िले थे? कांगड़ा, मंडी, ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, इन स्थानों को जो था वो फेस वन में चुना गया था। तो फेस वन के 321 करोड़ रुपए आपने ध्यान रखना है, 2020 तक का ये डेट आपने ध्यान रखनी है, और ये डिस्ट्रिक्ट मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये डिस्ट्रिक्ट है, इनको लिख लें। ये डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं। तो इस इन डिस्ट्रिक्ट्स में जो है वो एक कांगड़ा आता है, मंडी आता है, ऊना आता है, बिलासपुर आता है, हमीरपुर आता है। ये फेस वन के डिस्ट्रिक्ट है। फेज़ टू की बात करें तो ये सारे के सारे बारह डिस्ट्रिक्ट्स में जो है वो इम्प्लीमेंट करने की बात कही गई, और इसमें अमाउंट जो दिया गया वो दिया गया एक हज़ार दस करोड़। और भारत सरकार के द्वारा इसे समझौते को जो है वो जायका के साथ किया गया 26 मार्च 2021 को। और ये जो फेज़ टू है ये अगले नौ वर्षों में, नाइन ईयर्स में जो है वो हिमाचल के बारह के बारह जिलों में जो है वो इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो फेज़ टू हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। एक हज़ार दस करोड़ रुपया अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर दिया गया, नौ सालों के लिए दिया गया और सभी के बारह के बारह जिलों में दिया गया। जायका के फेज़ टू के अंतर्गत क्या क्या होगा, इसमें जो है वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है वो होगा, फार्मर को जो है वो सपोर्ट दी जाएगी, engineering, agriculture staff, vegetable promotion, seed production, इन सब के रिलेटेड जो है वो प्रमो जो है वो सहायता दी जाएगी। और साथ में ही जो है वो value chain, market development component समझाए जाएंगे और उनको इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट कंपोनेंट भी जो है वो समझाए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं, कुछ भी पूछा जाए तो क्लियर हो गया। तो होपफुली आप समझे होंगे इस क्वेश्चन को भी अच्छे से। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं मुख्यमंत्री किसान एक एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना इंट्रोड्यूस्ड इन which year. तो बोलते हैं कि ये एक योजना है, इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री किसान एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना। इस योजना को किस वर्ष जो था वो शुरू किया गया था, ये कब शुरू जो था वो हुई थी। अब देखो इस परियोजना की अगर हम बात करें कि ये परियोजना जो था वो कब शुरू हुई थी, तो इस परियोजना को जो था वो स्टार्ट किया गया था 2015-16 में जो था वो उसको शुरू किया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा 2015-16। अच्छा चलो ठीक है, 2015-16 में जो था उसको स्टार्ट किया गया था मुख्यमंत्री किसान एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना को। इसका उद्देश्य ये है कि किसी भी अगर किसान जो है वो कोई भी मशीनरी है जिसके संचालन जब वो चला रहा है उसको और घायल हो जाता है तो उसमें जो है वो किसान की घायल हो जाता है या फिर उसकी मृत्यु हो जाती है, कुछ भी होता है तो उसको बीमा कवरेज जो है वो यहाँ पर दी जाएगी। किस किस तरह से बीमा कवरेज उसको दी जाएगी? अगर तो वो पार्शियली जो है वो डैमेज होता है तो उसके डैमेज को देख के जो है वो 10 से चालीस हज़ार के बीच में अमाउंट उसको मिल जाएगा, सहायता राशि मिल जाएगी, बीमा मिल जाएगा। अगर तो वो परमानेंट हैंडीकैप जो है वो हो गया है तो उसको एक लाख रुपए का बीमा जो है वो मिल जाएगा, बीमा कवरेज जो है वो मिल जाएगी। और इन केस अगर डेथ हो जाती है अनफॉर्चुनेटली तो तीन लाख रुपए की कवरेज जो है वो दी जाती है फिर। ये आपने ध्यान रखना है इस मुख्यमंत्री किसान एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना के तहत। ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना हो गई फिर इस हिसाब से, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन exam में पूछे जाने की संभावना ज़्यादा हो जाती है, ये क्वेश्चन ज़रूरी होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है यहाँ पर। बोलते हैं in Himachal Pradesh area under horticulture crop in 2022-23 is, तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में 2022-23 में जो बागवानी फसलों के अंतर्गत क्षेत्रफल आता है वो कितना है। देखो अगर हम बात करें कि हॉर्टिकल्चर के तहत कितनी क्रॉप जो है वो आती है, तो वो आती है two lakh thirty six thousand four hundred sixty six hectare. Option A सही आंसर है। दो लाख छत्तीस हज़ार चार सौ छियासठ हेक्टेयर जो है ये जो है वो किसके तहत आती है, बागवानी यानी कि हॉर्टिकल्चर के तहत आती है। हॉर्टिकल्चर के कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। हिमाचल प्रदेश में एरिया देखिए हॉर्टिकल्चर क्रॉप के तहत जो 2022-23 में आता है वो तो हमने पढ़ लिया दो लाख छत्तीस हज़ार चार सौ छियासठ हेक्टेयर, परंतु 1950-51 में ये सिर्फ और सिर्फ 792 हेक्टेयर हुआ करता था। तो ये एक पॉइंट आपने ये ध्यान रखना है। अगर हम बात करें कि एरिया जो हॉर्टिकल्चर के तहत आता है उसमें जो पूरा हिमाचल का एग्रीकल्चर एरिया है वो कितना जो है वो कंट्रीब्यूट करता है, तो पूरे एग्रीकल्चर एरिया का ये 26% जो है वो कंट्रीब्यूट करता है। ठीक है जी, ये आपने ध्यान रखना है। और यहीं पर हम बात करें कि ये जो सेक्टर वाइज अगर हम कंट्रीब्यूशन देखते हैं तो where as a sector contribute 22%, अगर ये सेक्टर जो है वो 22% जो है वो पूरी प्रोडक्शन का जो है वो क्या करता है, जो है ये पूरे कंट्रीब्यूट करता है पूरी प्रोडक्शन का। इसमें एग्रीकल्चर क्रॉप वैल्यू आ जाती है, ये अमाउंट दिया गया है, वेजिटेबल हॉर्टिकल्चर क्रॉप इतना इतना दिया गया है, वो याद रख लेना। 2007 से लेकर 2008 और 2021 से लेकर 2022 तक का ये डाटा इंपॉर्टेंट है। इसमें हॉर्टिकल्चर क्रॉप में जो है वो हमें ग्रोथ देखने को मिली है। कितनी परसेंट ग्रोथ देखने को मिली है, 17.60% ग्रोथ देखने को मिली है। हिमाचल में जो मेजर हॉर्टिकल्चर क्रॉप हैं वो कौन कौन सी हैं, apple, mango, orange, pear, plum, peach, गलगल और एप्रिकोट। ये जो है वो मेजर यहाँ पर हॉर्टिकल्चर की क्रॉप्स आ जाती हैं, जो एक तरह से आप कहेंगे कि हॉर्टिकल्चर की बैकमो बैकबोन मानी जाती हैं, वो ये फसलें आ जाती हैं।
अगला क्वेश्चन देखें, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन दिया गया है, दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है सही स्टेटमेंट। क्वेश्चन में देखिए पहली स्टेटमेंट क्या है, यहाँ पर बोला गया है apple is the most important fruit crop of Himachal Pradesh which constitute about 49.92% of total area under fruit crops. तो बोलते हैं कि सेब हिमाचल प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण फसल है। बिल्कुल सही बात है कि सेब तो हिमाचल की सबसे महत्वपूर्ण फसल है ही। बोलते हैं जितना भी फल यहाँ पर होता है ना, उसके जितना भी फलों के अंतर्गत यहाँ पर क्षेत्रफल आता है उसका 49.92% तो ये अकेला एप्पल ही कंट्रीब्यूट कर देता है। मतलब मान लो 100% यहाँ पर जो फल होते हैं उसमें से जो है वो 49.9% जो है वो अकेला ये एप्पल ही कर रहा है। अच्छा, ये बोला गया है। दूसरी स्टेटमेंट में बोला गया है between financial year 2007 and 8 and financial year 2021 to 2022 the area under apple has seen a growth of 21.4% की 2007-8 से लेकर 2021-22 के बीच में जो सेब के तहत फसल है उसमें ग्रोथ देखने को मिली 21.4%। अच्छा, अब हम बात करते हैं पहली स्टेटमेंट से। देखो पहली स्टेटमेंट गलत दी गई है। गलत क्यों दी गई है? क्योंकि एप्पल देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप तो है ही, परंतु ये जितनी भी फ्रूट प्रोडक्शन यहाँ पर होती है, फ्रूट क्रॉप है, उसका ये 48.92% ही कवर करती है, ये आपने ध्यान रखना है। ये जितनी भी फ्रूट का जो एरिया है ना उसका 48.92% ये कवर करता है, और जितना भी फ्रूट प्रोड्यूस यहाँ पर होता है उसका 82.53% जो है ये कवर करता है। तो पहली स्टेटमेंट हो गई गलत, ठीक है। सही आंकड़े पता चल गए, 48.92% ये एरिया कवर करती है और 82.53% जो है ये टोटल फ्रूट प्रोडक्शन का कवर करती है। और अगर हम बात करें कि एरिया जो एप्पल प्रोडक्शन के तहत आता था 1950-51 में 400 हेक्टेयर आता था, 1960-61 में ये 3025 हेक्टेयर आता था और 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में ये 1,15,680 हेक्टेयर जो है वो आता है। 2007-8 से लेकर 2021-22 के बीच में हमें 21.4% जो है वो क्या देखने को मिला है, ग्रोथ देखने को मिला है। बिल्कुल ये सही बात है। तो स्टेटमेंट वन जो है वो इनकरेक्ट है और स्टेटमेंट टू जो है वो करेक्ट है। तो इस हिसाब से ये ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, स्टेटमेंट ये ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। Statement one is incorrect and statement two is correct, इस हिसाब से ये सही होगा। पता चल गया, इस डाटा को लिख लेना, ये भी दो नंबर का पक्का क्वेश्चन है, पहले भी पूछा गया है exam में, आगे भी पूछा जाएगा ऐसा ही कोई क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं match list one and list two. अब देखो लिस्ट वन और लिस्ट टू मैच करनी है। बोलते हैं production of milk in Himachal Pradesh, यहाँ पर ईयर दिया गया है कि किस ईयर में कितनी प्रोडक्शन हुई और यहाँ पर प्रोडक्शन दी गई है in term of lakh tons, ठीक है जी। तो अगर हम बात करते हैं कि 2020, 21, 21, 22 और 22, 23 और 23, 24 में मैं सीधा आंसर ही आपको बताता हूँ। जिनको पीडीएफ मिलेगी जब आपको, जिन्होंने भी हमारा TEST SERIES GROUP join किया है तो वो वहाँ पर प्रैक्टिस भी कर लेंगे इसको थोड़े दिनों के बाद। ठीक है, मैं सीधा आंसर बताता हूँ आपको। देखो 2020-21 में जो हिमाचल में मिल्क प्रोडक्शन हुई वो हुई 15.76 लाख टन, ये आपने ध्यान रखना है, ये 2020-21 की है। 2021-22 में जो मिल्क प्रोडक्शन यहाँ पर हुई वो हुई 16.15 लाख टन, ये आपने ध्यान रखना है। 2022-23 में, 2022-23 में जो मिल्क प्रोडक्शन हुई वो हुई 16.17 लाख टन। और 2023-24 में जो मिल्क प्रोडक्शन हुई वो कितनी हुई तेईस चौबीस में, वो हुई 16.54 लाख टन, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये मैच ऐसे ही था कि ए के साथ पहला, बी के साथ दूसरा, सी के साथ तीसरा और डी के साथ चौथा, ऐसे ही मैच हो जाना था ये, ये आपने ध्यान रखना है। तो मिल्क प्रोडक्शन का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जैक्टली कई बार ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और ऐसे पूछ लिया गया तो कहीं नहीं जाता आपका एक नंबर। ऑप्शन बी इसका वैसे सही आंसर है। पीजीटी की हम बात कर रहे थे, पीजीटी की तैयारी आप कर रहे हैं तो पीजीटी PAPER 1 की TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, यहाँ पर आपको TEST SERIES मिल जाएगी। और जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे ना TEST SERIES की, उतना ही आप में कॉन्फिडेंस आएगा पेपर में बैठकर भी। पेपर में आपको देखो पास होना तो कोई बड़ी बात नहीं रह जाएगी, आप डेफिनेटली अच्छे स्कोर लेकर जो है वो मेरिट भी बनाएंगे यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात है कि पास होने का डर है तो जितनी प्रैक्टिस करेंगे वो डर ख़त्म हो जाएगा और छोटी सी बात रह जाएगी फिर तो पास होना। ऑनेस्टली अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली हेल्प मिलने वाली है। इस TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से प्रैक्टिस कर लेना। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं स्टेटमेंट 1 स्टेटमेंट 2, इनमें से बताना है करेक्ट वन कौन सी है। यहाँ पर बोलते हैं पहली स्टेटमेंट में egg production in Himachal Pradesh has increased marginally from 10.50 lakh in 2011-12 to 11 lakh in 2023-24 की। हिमाचल प्रदेश में जो अंडे का उत्पादन है वो 2011-12 में 10.5 लाख से बढ़कर 2023-24 में 11 लाख हो गया। और आगे बोलते हैं कि स्टेटमेंट 2 में there has been a decrease in meat production in state from दो हज़ार इक्कीस बार, दो हज़ार ग्यारह बारह टू तेईस चौबीस की जो हिमाचल प्रदेश में मांस का उत्पादन होता है उसमें हमें कमी देखने को मिली 2011-12 और 23-24 के अगर आंकड़े हम कंपेयर करते हैं। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही दी गई है कि हिमाचल प्रदेश में जो अंडे का उत्पादन है वो 2011-12 में 10.50 लाख से बढ़कर 2023-24 में ये 11 लाख हो गया है, ये बिल्कुल सही बात है। दूसरी स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पर देखो हम बात कर रहे हैं मीट प्रोडक्शन की, तो ये डेफिनेटली डिक्रीज हुई है 2011-12 और 23-24 के आंकड़े हम शेयर करें अगर, तो both statement 1 and 2 are correct, option A सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर डिटेल में भी देख लीजिए, बोलते हैं एग प्रोडक्शन जो हिमाचल प्रदेश में है वो इंक्रीज हुई है 10.50 लाख से लेकर 2011-12 में इतनी होती थी और 11 लाख हो गई 2023-24 में। बिल्कुल सही स्टेटमेंट ये पहली दी गई है।
दूसरी स्टेटमेंट में बोलते हैं there has been a decrease in meat production, की जो मीट की प्रोडक्शन यहाँ पर होती है उसमें कमी देखने को मिली है। 2011-12 और 2023-24 के आंकड़े अगर हम कंपेयर करते हैं तो ये कमी देखने को मिली है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया तो 100% श्योर कि ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और ऐसे क्वेश्चन पूछा गया तो कहीं नहीं जाते आपके फिर ये दो नंबर। तो इस तरह का ये डाटा हमने अभी जाना और ये 2023-24 के ECONOMIC SURVEY के अकॉर्डिंग ही हम सारा का सारा डाटा जान रहे हैं। अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करें उससे पहले मैं थोड़ा सा एलाइड की TEST SERIES के बारे में बता देता हूँ कि अगर एलाइड की TEST SERIES आपको प्रैक्टिस करनी है, ALLIED SERVICES की TEST SERIES, तो नीचे उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में जो है लिंक दिया गया है और वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखो एलाइड की TEST SERIES हमारी ऐसी है ना कि अगर एलाइड की तैयारी आप कर रहे हैं तो एलाइड के साथ साथ आपकी बाकी exam की तैयारी भी यहाँ से हो जाएगी। और अगर आप ऑनेस्टली प्रैक्टिस करते हैं ना इसको तो डेफिनेटली exam आपका क्रैक होगा। क्यों नहीं होगा जब आप ईमानदारी से प्रैक्टिस करेंगे और ईमानदारी से पढ़ाई करेंगे, कमियाँ भी पता चलेंगी अपनी और इम्प्रूवमेंट भी बहुत ज़्यादा होगा और वही चीज़ें सक्सेस की ओर जो है वो ले जाएंगी। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप किस तरह से प्रैक्टिस करते हैं और किस तरह से बातों को समझते हैं। तो TEST SERIES के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए अगला क्या है, बोलते हैं which of the following district has the highest number of fair price shops in urban areas up to December 2023। बोलते हैं दिसंबर 2023 तक निम्नलिखित में से किस जिले में जो शहरी क्षेत्रों में उचित मूल्य की दुकानें हैं उनकी संख्या सबसे अधिक है। ये क्वेश्चन हमने लास्ट टाइम ECONOMIC SURVEY में हमने डिस्कस किया था, जो सेकंड पार्ट ECONOMIC SURVEY का था वहाँ पर हमने डिस्कस किया था। अभी आप कमेंट करके जो है वो इसका आंसर बताएंगे कि highest number of fair price shops जो अर्बन एरियाज में है अप टू दिसंबर 2023 वो कहाँ पर है। जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one search करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। इसकी प्लेलिस्ट हम अलग से बना देंगे ECONOMIC SURVEY की, वहाँ से आपको और भी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.